हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Dahi chhena की एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी को गर्म कर लेंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है Dahi chhena. यहाँ पे मैंने Dahi chhena लिया है, इसलिए इसका कलर थोड़ा सा रेडिश है। अगर आप दूध वाले छेना से इसे बनाएंगे then इसका कलर थोड़ा सा वाइट होगा। देखिए यहाँ पे पानी थोड़ा सा गर्म हो गया है। अभी हम इस Dahi chhena को टैप के नीचे रखेंगे और उसके ऊपर गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी डालने के बाद इसे नॉर्मल वाटर से भी एक बार अच्छे से धो लेंगे। दूसरी तरफ हम एक कढ़ाई को गरम कर लेंगे और फिर उसमें हम गुड़ डालेंगे। गुड़ को यहाँ पे हमें तब तक कुक करना है जब तक कि ये मेल्ट ना हो जाए। आप इसे इवनिंग स्नैक्स की तरह खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी होते हैं, इसलिए आप इसे अपने घर पे ज़रूर बनाएं। देखिए यहाँ पे गुड़ जो है वो मेल्ट हो गया है। अभी हम इसमें छेना डालेंगे जिसको हमने पहले वॉश करके रखा था। छेना डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इस रेसिपी को चीनी के साथ भी बना सकते हैं, बट अगर आप गुड़ डालेंगे then इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है, इसलिए आप यहाँ पे गुड़ ही डालें। इसमें हम ग्रेटेड कोकोनट डालेंगे। फिर इसमें इलायची को हाथों से ऐसे तोड़ के डालेंगे। नारियल को भी हमें यहाँ पे छेना के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हमें यहाँ पे छेना को तब तक कुक करना है जब तक कि इसमें जो पानी है वो एब्जॉर्ब ना हो जाए।
हम इसे सिर्फ पानी सूखने तक कुक करेंगे, उससे ज़्यादा हमें इसे कुक नहीं करेंगे। अगर आप इसे ज़्यादा कुक कर लेंगे then ये खाने में टाइट लगेंगे। देखिए पानी बिल्कुल पूरी तरह से सूख गया है। अभी हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप भी ये रेसिपी अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो then please like, share and subscribe my channel. Don't forget to press the bell icon. Thanks for watching.